कर दोस्तो स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल प्रेगा हब में दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक खास जानकारी लेकर आया हूं कि गर्ब में जो लड़का होता है वो सबसे पहले कहां लात मारता है आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही यूसफल होने वाली है वीडियो को स्किप ना करके पूरा देखें चैनल पर नई आये हैं तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस भी कर लें जिससे आने वाली हर वीडियो की नटिफिकेशन आपको मिले स आते हैं यह की गर्ब में लड़का किस तरफ जादालात मारता है और सबसे जादा गर्ब में कहां रहता है दोस्तों पहले ही बता दूं हमारे चैनल का उद्देश्य किसी भी एक लिंग को बढ़ावा देना बिलकुल नहीं है हमारी वीडियो का आप गलत मतलब बिलकुल भ जब आप प्रेग्णेंट हो जाती हैं और आप यह जानने की इत्षुक होती है कि जो आपके घर्ब में बेवी पल रहा है तो पनाते हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं विना कोई टाइम गवाय हम स्टार्ट अगर दोस्तों आपकी प्रेगनेंसी का पांचवा महिना स्टार्ट होने लगा है और आपके बच्चे ने आपके गर्ब में कोई भी मूवमेंट नहीं की है तो ये आपके लिए वहुती खुशी की बात है क्योंकि दोस्तों पेट में जब लड़का पल रहा होता है तो वह मूवमेंट लेट करता है यानि की पांच महिने के बाद ही आपको लड़के की मूवमेंट महसूस होने लगेगी उसकी जो किक्स होती है पेट में वो आपको पांच महिने के बाद ही देखने को मिलेंगी या फिर महसूस होने के लिए मिलेंगी अब दोस्तो जो दूसरा question है वो है कि लड़का जब गर्ब में पल रहा होता है तो वो kick सबसे ज़्यादा किस तरफ करता है अगर दोस्तो आपके बच्चे की kicks आपको आपकी नाभी के नीचे की तरफ यानि कि नावी के नीचे आपको अगर बच्चे की किक्स महसूस हो रही है या फिर दिखाई दे रही है या फिर फील हो रही है तो यह भी एक गर्ब में लड़का होने का सठीक लक्षन माना जाता है ऐसा बोलते हैं कि जो लड़का होता है वो नावी के नीचे ही किक करता है इसके अलावा दोस्तों अगर आपको आपके बच्चे का भार जब आप सोती हो वो आपको राइट साइड ज़्यादा महसूस हो रहा है यानि कि आपको ऐसा लग रहा है जब आप लेटी हुई हैं तो आपका जो बच्चा है वो राइट साइड ज़्यादा उसका बजन आपको महसूस हो रहा है तो यह भी एक गर्मे लड़का होने की पकी निसानी मानी जाती है इससे आप अंदाजा लगा सकती है कि आप एक बेटे को जनम देने वाली है तो दोस्तो उमीद करूँगा यह साइन आपको पसंद आएंगे यह वीडियो आपको अच्छी लगेगी अच्छी लगी तो लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना मिलते हैं ऐसी important जहनकारी के साथ अगली वीडियो में जब तक के लिए thanks for watching